Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ मूंग दाल की कचौड़ी की रेसिपी, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगता है। इस वीडियो में मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स बताने वाली हूँ, जिससे आपका मूंग दाल का कचौड़ी जो है वो हलवाई जैसा फूला फूला और खस्ता बन के तैयार होगा। तो चलिए हम वीडियो शुरू करते हैं। मूंग दाल की कचौड़ी बनाने के लिए सबसे पहले आप मूंग दाल को भिगो लीजिए। तो यहाँ पे मैंने लिया है टोप और अभी इसमें मैं डाल देती हूँ एक कटोरी मूंग दाल और इसे आप दो तीन बार अच्छी तरीके से वॉश कर लीजिए। फिर आप इसमें डाल दीजिए पानी और इसे ढक के दो घंटे के लिए रख दीजिए ताकि ये अच्छी तरीके से फूल जाए। मूंग दाल जो है वो अच्छी तरीके से फूल चुका है तो इसका पानी हम निकाल देते हैं। यहाँ पे हमने लिया है ग्राइंडर जार और अभी इसमें हम डाल देंगे मूंग दाल और इसे आपको दरदरा ग्राइंड करके ले लेना है। ये देखिए हमने दरदरा ग्राइंड कर लिया है तो इसे मैं एक बर्तन में निकाल लेती हूँ। तो अभी हम कचौरी बनाने के लिए आटा तैयार कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने बड़ा सा बर्तन लिया है और अभी इसमें हम डाल देते हैं दो कटोरी मैदा, स्वाद अनुसार नमक, एक चम्मच अजवाइन। अजवाइन को आपको हाथों से अच्छे तरीके से क्रश करके डालना है, इससे अजवाइन की खुशबू जो है वो बहुत ही अच्छी आती है। फिर आप इसमें डाल दीजिए छः चम्मच देसी घी। घी को मैंने मेल्ट करके लिया है। घी हम मोयम के लिए डाल रहे हैं। घी डालने से कचौरी जो है वो बहुत ही खस्ता बन के तैयार होगा। फिर आप इसे हाथों से अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए। ये देखिए बाइंडिंग तैयार हो रहा है। इसका मतलब हमने जो घी डाला है वो परफेक्ट है। फिर आप इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालिए और सॉफ्ट आटा लगा लीजिए। कचौरी बनाने के लिए आपको सॉफ्ट आटा ही लगाना है। अगर आप टाइट आटा लगाओगे तो आपकी कचौरी जो है वो फटने लगेगी। आटा हमने लगा लिया है तो इसे आप पंद्रह मिनट के लिए रख दीजिए ढक के, ताकि ये अच्छी तरीके से सेट हो जाए। कचौरी की स्टफिंग बनाने के लिए सबसे पहले आप मसाला तैयार कर लीजिए। तो यहाँ पे हमने लिया है ग्राइंडर जार और अभी इसमें हम डाल देंगे दो चम्मच साबुत धनिया, एक छोटा चम्मच काली मिर्च, एक चम्मच सौंफ, एक छोटा चम्मच जीरा और इसे आप मिक्सी में दरदरा ग्राइंड कर लीजिए। ये देखिए मसाला हमारा बनके तैयार है। तो अभी हम कचौरी के लिए स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। कचौरी बनाने के लिए कढ़ाई हमने गैस पे रख दिया है। तो अभी इसमें हम डाल देंगे तीन चम्मच तेल। तेल भी अच्छी तरीके से गर्म हो चुका है तो इसमें आप डाल दीजिए मसाला जो हमने ग्राइंड करके रखा है। इसे भी आप लगातार चलाते हुए स्लो मीडियम फ्लेम पर भून लीजिए।
फिर आप इसमें डाल दीजिए आधा चम्मच हींग और इसे भी आप अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए। फिर आप इसमें डाल दीजिए आधी कटोरी बेसन। बेसन से बाइंडिंग बहुत ही अच्छा होगा। और इसे भी आप लगातार चलाते हुए स्लो मीडियम फ्लेम पर भून लीजिए ताकि इसका कच्चापन जो है वो निकल जाए। बेसन जो है वो अच्छी तरीके से भुन चुका है। तो अभी इसमें हम डाल देंगे ग्राइंड किया हुआ मूंग दाल। इसे भी आप अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए। फिर आप इसमें डाल दीजिए एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच काला नमक, स्वाद अनुसार नमक, आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच आमचूर पाउडर। इसे भी आप अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए। आधा चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच कसूरी मेथी। इसे आपको हाथों से अच्छे तरीके से क्रश करके डालना है। इसे आपको लगातार चलाते हुए स्लो मीडियम फ्लेम पर अच्छी तरीके से भून लेना है। इसे आपको तब तक भूनना है ताकि ये अच्छी तरीके से ड्राई हो जाए। ये देखिए, ये अच्छी तरीके से भुन चुका है और ये कम्प्लीटली ड्राई भी हो चुका है। तो अभी हम गैस का फ्लेम ऑफ कर लेते हैं और इसे अभी हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। और इसके हम छोटे-छोटे बॉल्स बना लेते हैं। इसी तरीके से आपको बाकी का भी सारा बॉल्स बना के तैयार करना है। सारे बॉल्स हमने बना लिए हैं। तो अभी हम कचौरी बना लेते हैं। पंद्रह मिनट हो चुका है और आटा भी सेट हो चुका है।
तो इसे आप एक बार हाथों से अच्छी तरीके से मसल लीजिए।
तो इसे आप दो पार्ट में डिवाइड कर लीजिए और इस तरीके से आपको रोल करते हुए लंबा करना है और एक ही साइज़ का आपको इस तरीके से तोड़ लेना है। ये देखिए, सारी लोइयां हमने तोड़ ली है। तो पहली लोइयां उठाइए और बाकी का ढक दीजिए, नहीं तो ये जल्दी से सूख जाएगा। बॉल्स बना लीजिए और इस तरीके से दोनों अंगूठे से आपको कटोरी का शेप देना है। बीच में आपको मोटा रखना है और साइड्स जो है वो पतले करने हैं। ये देखिए, कटोरी बन गई है। तो आप इसमें डाल दीजिए फिलिंग बॉल और इस तरीके से आपको साइड्स जो है वो उठाना है और ऊपर की ओर खींचते हुए आपको सील करना है और एक्स्ट्रा आटा इस तरीके से निकाल देना है।
और इस तरीके से आप उंगलियों की हेल्प से हल्का हल्का प्रेस करिए ताकि स्टफिंग जो है वो इक्वली स्प्रेड हो जाए। फिर आप इसे हल्का हल्का बीच में ही प्रेस करिए। आपको बीच में प्रेशर देना है ताकि जब आप फ्राई करो तो कचौरी जो है वो फुल फुल कर ऊपर आए। और साइड्स जो है वो आपको आधा इंच मोटा रखना है। ये देखिए सारी कचौरी जो है वो बनके तैयार है। तो अभी हम फ्राई कर लेते हैं। कढ़ाई में अभी हम डाल देते हैं तेल। ये देखिए तेल भी हल्का हल्का गर्म है। तो अभी इसमें हम कचौरी डाल देते हैं। एक साथ जितनी कचौड़ी कढ़ाई में आ जाए उतनी कचौरी आप डाल दीजिए और इसे आपको स्लो मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करना है। ये देखिए ये फूलकर ऊपर आने लगे हैं। तो इस तरीके से आप चम्मच की हेल्प से कचौरियों पर तेल डाल दीजिए। कचौरी जो है वो फूलकर ऊपर आएंगे। ये देखिए कचौरी जो है वो फूल चुके हैं और अच्छे से गोल्डन ब्राउन भी हो चुके हैं। तो अभी इसे हम दूसरी साइड पलट लेते हैं। ये देखिए दोनों साइड से उलट पुलट कर कचौरियाँ जो है वो हमने गोल्डन ब्राउन कर लिए हैं। तो अभी हम गैस का फ्लेम ऑफ कर लेते हैं और इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। ये देखिए हलवाई जैसी फूली फूली और khasta kachori जो है वो बनके तैयार है। तो इसे हम आपको कट करके बताते हैं। इसका टेक्सचर आप देख सकते हैं, ये अंदर तक सिक चुका है। अगर आपको मेरा ये रेसिपी अच्छा लगा हो तो आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।